ताटा कंपनी की एक ऐसी कंपनी है जिसके नाम में ताटा नहीं है और उसका स्टॉक अभी रिसेंटली बहुत बढ़ा है बिकॉस अफ दे प्रॉफेट्स आप लोगों ने अभी तक नाम गेस कर लिया होगा आज हम बात करेंगे तेजस नेटवर्क के बारे में हलो एवरिवन मेरा नाम है शूती खोपड़े आज मैं एक तेजस नेटवर्क का थोड़ा डीटेल अनलेसिस आपके लिए प्रेजन करने वाली हुई आपे आपके आपको यह अच्छा लगेगा तो फर्स्ट अफ आफ आल तेजस नेटवर्क आज अज अ कम्पणी क्या करता है इससे स्टार्ट करेंगे हम लोग तो अगर यह कम्पणी टाटा ग्रूप ने लाइक पर्चस किया है उसका आगे डीटेल हम जर्नी भी देखेंगे बट इन 2022 टाटा ग्रूप ने तेजस ने पूरा पॉर्टफोलियो है अगेन इनका जो मॉडल है यह असेट लाइट मॉडल है बिकॉस मेंली यह लोग आरेंडी पर जादा फोकस करते हैं बिकॉस अफ विच अल्मोस 60% अफ इनके एंप्लोईज भी रिसर्च अंड डेवलपमेंट इस अरेंडी में ही है इनका क्या है प्रोड़क्स क्या नहीं यह आगे हम डीटेल में समझ लेंगे प्लस कैसे इनका मैनुफेक्ट्रिंग फैसिलिटी कि इदर है या फिर कौन-कौन से EMS प्लेयर से वगरा यह सब का आगे एक-एक मैंने डीटेल में स्लाइड किया है पॉर नाउ अगर एक समरी प्रोस ही पेटन्स है इनका इक इनोवेटिव प्रोड़क्त मतलब सौफ्ट्वर डिफाइंड हाडवेर भी यह लोग बनाते है और इस अमंग दर टॉप टैन ग्लोबल ऑप्टिकल अग्रिगेशन प्लेयर मतलब जो भी यह उप्टिकल फाइबर नेटवर्क होता है जिसके प्रोवर्स सारी कनेक्टेड है उसमें यह ग्लोबल प्लेयर में टॉप टैन है इनके ग्लोबली लाइक जैसे हुआई वगरा जेटी यह जो चाइनीज प्लेयर से यह इनके कॉंपेटिटर्स ही है तो इस काइंड ऑफ उन दाट सिमिलर लेबल इवन अगर हम यहां पे इनका थोड़ा सा इंटरनाशनल बिजनेस भी है तो इसका क्या मिक्स है वगरा यह भी हम लोग आगे डीटेल में देखेंगे अगर ओवरल कंपनी कौन से मार्केट में अभी है तो तेजस नेटवर्क जैसे कि मैंने बोला कि टेलिकॉम का नेटवर्क है इन लेक टेलिकॉम के लिए जो इन-to-end प्रड़क्ट सही है सब इनके पॉर्टफोलियो में आते हैं तो फर्स्ट मार्केट इस 4G, 5G, RAN, RAN मतलब जो कॉलिंग के लिए या फिर जो टेलिकॉम कंपनी को नेटवर्क लगता है ब्रॉडबैंड के लिए इवन ये टॉवर्स का जो नेटवर्क इवन जो फाइबर केबल से अंडरग्राउंड के लिए जिसमें डेटा ट्रांसफर होने के लिए पाकेट जो रहते हैं अंडरग्राउंड जो लाइन होती है और इवन सी में भी तो वो भी उसका भी पूरा इंफ्रास्ट्रॉक्चर यह लोग बनाते हैं इवन दे वर्क इ पे बिजनेस के लिए या फिर घर पे जो ब्रॉडबैंड के जो बॉक्स होते हैं जिससे डेटा रिसीव अगेरा होता है यह सब भी वो लोग बनाते हैं अगर पूरा टेलिकॉम नेटवर्क्स का इनका इंटू एंट प्रोड़क्ट दिखेंगे तो तीन मार्केट्स में इ इन फ्य तेलीकोम्मिनकेशं मतलब जो फार जी फाइव जी जो मोबाल नेट वर उसके लिए इन टू एंट यह पूरा पूर्ट्फोलियो बनाते हैं जिसमें जो आंटेना जो टौर के ओपर रेडियो उते हैं वो भी इनके पास हैं प्लस जो बैस में भी जो आंटेना होते है टौवर के वो भी यह लोग बनाते हैं इसमें ही इनके पास B.S.N.L. और L.T.L. जैसे clients भी है इवन इसके बाद अगर metro aggregation या फिर carrier routing मतलब जो basically data traffic manage करने के लिए जो भी again लगते है products वो भी यह लोग बनाते हैं and third is core वाला जो market है तो इनका main focus अभी तो भी aggregation मतलब middle वाला and broadband access मतलब पहले दो जो है उन पे इनका main focus है and core में जो railway वाला infrastructure या फिर जो C में जो रहता है optical network वाला infrastructure वो सब इनका metro core and long hall में आता है because यहां पे connect like जो products है इनके तो वो longer distance के लिए data connectivity के लिए यूज होते हैं अगर हम overall market segment देखेंगे कि कौन से market यह cover करते तो इनके पास कुछ product wireless market के भी है जो की जैसे 4G 5G रान वाले जो अभी पिछले slide में हमने देखा कि 4G 5G रान का basically जो broadband access वाला market है वो इनका most of the products comes under wireless market और एक wire line वाला भी है जो जिसमें इनका यह है core वाला जो market है वो wire line में आता है जो third वाला है तो अगर हम industry wise बात करेंगे तो जो addressable wireless market है वो इन्होंने अलमेस्ट भी project किया है कि Fy29 में उनके पास 58 USD billion रहेगा एंड उसमें major part will be ran because इनका main focus as I said 4G 5G पर है तो main 43 इसमें ran है and remaining 15 यह core वाला part जो है infrastructure का वो रहेगा जो which is currently now 9 core वाला and in Fy24 ran वाला 35 है तो एक आप्रॉक्स 6% का कैगर इन्होंने यहां पर बोला है for wireless market अगर हम wire line market की बात करें तो wire line के case में multiple बाकी के products जैसे वो data traffic maintenance के लिए के जो switch है या फिर जो routers वागेरा का infrastructure है या फिर rail tail वाला जो infrastructure वागेरा है वह सब इसमें wire line में cover होता है तो wire line का इन्होंने कैगर दिया है अल्मोस्ट 9% यहां पर एक note करने वाली बात यह रहेगी कि जो भी like top tier वाली जो global AEMS है इनको यह लोग target कर रहे है बैसिकली यह इन्होंने अभी के investor presentation में दिया था तो यहां पर हम देख सकते कि global level पर यह लोग अभी OEMS टार्गेट कर रहे है along with India अगर manufacturing की बात करेंगे अभी तो जैसे की मैंने बताया है कि इनका asset light manufacturing model है जो भी EMS player से इनसे यह लोग manufacture कर वा लेते हैं यह खुद ही R&D करके product develop करते हैं उसके बाद manufacturing EMS player से करने के बाद वह उसकी testing मतलब quality case है product जो उन्होंने मतलब expected था वो ही manufacture हुआ है यह नहीं इसके लिए भी लोग खुदी testing करते हैं इसका एक planting का बैंगलोर में है इसकी एक facility with I think approximately 24,000 square feet and वो भी आगे जाके और facilities भी add करने की यहां पे उन्होंने बोला है उनके plus 75 plus countries में service centers भी है because अगर कोई infrastructure यह लोग बनाते है तो उसका support भी like maintenance का वगेरा या फिर उसमें कुछ खराबी आई तो उसके लिए भी technical engineers है तो उसके लिए भी कुछ offshore इन्होंने employees वहां पे भी रखे है जो service centers 75 plus countries में to make just sure that 24 by 7 उनके customers के लिए support रहे अगर इनके कुछ unique products की बात करें तो जो TJ1 600 है यह एक optical transport का पूरा platform इन्होंने बनाया है जिसमें basically जो tower है मतलब जो telecom का tower रहता है वहां से लेके हर जगे तक कैसे यह data transfer होगा उसका सारा portfolio यहां पे cover किया है products का तो यह like slide में हम लोग देख सकते कि even like 4G 5G का backhole मतलब जो repair maintenance है वो भी यहां पे company cover करती है प्लस अलग-अलग मतलब जो network से भहां पे data कैसे transport होगा इवन उसका data traffic भी कैसे route होगा यह भी यह लोग यहां पे cover करते है तो 2021 ने भारती अर्टल ने एक project इनको दिया था for 5G network and even because of this they got some international opportunities in Africa which is Tele1 ने Zimbambay में दिया था and Gignet ने Mexico में दिया था and अगर हम यह second product देखेंगे जो TJ 1600 core switch है तो यह world का largest packet and optical switch है जो basically data centers को connect करने में use होता है even यह 5G cloud and broadband networks है जो यहां पर हमको दिख रहे है उसमें जो like packet में data travel होता है तो उसके लिए जो switch लगते है वो यह लोग manufacture करते है and इनोंने यह एक like इसमें uniqueness इनोंने एक मुझे ही अच्छा लगा डाला है कि वो power consumption low रहेगा इसका because of the solar panels which they use तो यहां से हमको एक दिखता है कि एक innovative product से लोग बनाते है खुदी R&D करके again second like next product is TJ5100 this is basically a integrated network management software है तो यहां पर इन लोगोंने hardware में software induce किया है so basically they combine all their products in this just to give a single window solution अगर just suppose कोई railway के लिए, metro के लिए अगर कोई infrastructure like optimal fibers का infrastructure उदर वो लोग बना रहे है तो using this software they can manage कौन से टाइम पर कौन सी railway आईगी plus कितना like backup भी रहेगा data का plus उसमें से वो लोग कुछ efficiency अगर लानी है अगर कोई particular railway थोड़ा slow हो रही है या फिर fast हो रही है या फिर कैसे कौन से route से कौन सी railway जाएगी यह सब वो यहां से manage कर सकते है तो यहां पर again यह actual में rail tail use कर रहा है देल्ले Metro के लिए तो यह एक innovative और प्रड़क्ट इनका है जिसमें इनका एक बार infrastructure बनाने के बाद यह लोगों का recurring business रहेगा based on the usage मतलब एक बार suppose इनोंने rail tail के लिए एक infrastructure particular Metro का बना दिया तो उसके बाद जैसे जैसे वो use होगा data या फिर यह platform और hardware जो भी है तो उसके basis पे इनका recurring revenue that is recurring business वहाँ से बनता आएगा next is Bharatnet जो एक unique like unique opportunity बनी है company के लिए I think इसका काफी ओलड़ी आप में से बहुत लोगों ने सुना होगा कि TCS के थू इन लोगों का इन लोगों को BSNL का एक order मिला है भारतनेट का first phase के project का which is like amounting around 7500 crore and basically Bharatnet ये क्या है तो ये government का project to connect our rural areas via BSNL तो इसमें almost government cover करेंगी 2,500,000 gram panchayats जिनको connectivity होंगी for the network that is telecom network plus जो internet का भी है connection वो सब रहेगा तो उसके लिए जो भी infrastructure है उसके phase 1 में इन लोगों को almost 1 lakh sites के लिए Tejas को वो order मिला था and उसमें से कुछ इनोंने अभी FY24 में भी किया है complete वो भी हम आगे देखेंगे तो because of this काफी सारा international attraction इनके पास आ है because like 1 lakh sites वो pan India based पे complete करेंगे तो उसके लिए इनके पास काफी expertise भी होने चाहिए plus employees भी उतने होने चाहिए overall capacity उतनी होनी चाहिए company की तो जिसके वज़े से आगे जखके like इनको कुछ international business भी मिला है recently इनको एक Egypt से भी इनका उन्होंने memorandum of understanding sign किया है based on this business only तो BSNL का एक काफी अच्छा unit selling proposition company के लिए हुआ है and which I think it will further enrich their order book क्योंकि इसका phase 3 भी अभी आने वाला है purchase order तो वो भी हम आगे देखेंगे कि क्या क्या opportunities है अगर overall company की journey की बात करेंगे तो 2000 में company found की थी Mr. Sanjan Nayak and Kumar Sivaranjan ये दोनोंने तो इन में से Sanjan Nayak ने तो like वो I think last year तब थे company के साथ management में but अभी उन्होंने रिजेंग किया है but Kumar Sivaranjan he is still Chief Technology Officer till date तो basically हमको यहां पर यह दिखता है कि जो promoter है वो अभी भी management में है and R&D like research वाली company में वो CTO मतलब अच्छे खास्ते main position पे ही है then 2002-2003 में company ने start किया actually products बनाना for network of data transfer data cleaning या data traffic में manage करने के लिए 2017 में company list हुई है BSC और NAC में यहां पे एक anchor investor मतलब एक anchor investor इनको मिला था काफी सारे इनके projects में इसके बाद 2021-2022 में Tata ने इनको acquire किया तो पहले 43% ही Stake Tata Suns ने लिया था 2021 में उसके बाद 53% 22 में लिया था basically Tata में stake sale करने का promoters का main idea यह था कि because of Tata उनको एक international exposure मिल सकता है जो इनको normally like नहीं मिल रहा था till date so because of that they went into that acquisition 2022 में इन्होंने Sankhya Labs करके एक company को acquire किया है with 64% stake and 284 or Aprox CR में basically Sankhya Labs यह एक semiconductor like इनके पास design है यह खुद manufacture नहीं करते है बड़ सेमी कंड़क्टर की company है plus उनके कुछ wireless segment में radios वगरा के project है and they actually sell that products in USA तो यह एक international exposure के लिए एक uptick हो सकता है company के लिए and plus Sanjay Nayak जो promoter है उनका अभी भी company में थोड़ा सा I think 1.26% का stake है till date अगर इनका आगे जाके इनके क्या growth drive and transition है मतलब क्या company ने expect करा है यह मुझे इनके annual reports में मिला है तो basically they are continuing the focus on R&D because of innovation वो R&D पे completely focus करते रहेंगे even recently like last year कही है तो they want India's large market size to gain because अभी बहुत सारे Chinese players जो मैंने बोले थे ZT हुआई करके यह काफी Chinese players यह market में अभी भी है because of the cheap pricing उसकी वज़े से इनका भी target है कि 5 years में ऐसा capex cycle driven करे कि they will get a 5G and broadband service का largest market size and even they wanted to expand the international business as I said because of Tata Group का भी इनको एक support भी मिला है तो they are targeting to expand international business and build a global scale operation अगर management की बात करें तो अभी like I said की April 23 में Anand Athreya यह CEO बने है company के so he is a software guy obviously and उनको 18 plus years का management का experience है he worked with Juniper Networks जो एक rivalry है it is not like it has a global business but it is also on the same pace of Tejas Networks उनके पास B.E. and M.Tech की भी डिगरी है India से प्लस उन्होंने Harvard से भी management की एक डिगरी की हुई है then Kumar Sivaranjan यह एक promoter that is founder में से है co-founder यह अभी तक CTO है so he also has 30 plus years of experience and Tejas से पहले वो associate professor रह चुके है Indian Institute of Science that is IIT Bengaluru के लिए and even इनके पास B.Tech and IIT की डिगरी है then अगर Chief Operating Officer की बात करेंगे तो Arnob Rai यह COO है company के इनके पास 30 plus years का experience है उन्होंने भी पहले US में काम किया हुआ है and he also has a B.Tech की B.Tech plus IIT की डिगरी from Kharagpur तो overall experience management है जो co-founders पहले like 2000 से लेके अब तक Kumar Sivaranjan company के साथ ही है तो इन सबसे हमको यह दिखता है कि experience management है plus continuous management का भी यहाँ पर support रहा है overall business में अगर Sankhya Labs की बात करेंगे तो ऐसा क्या है जिसकी वजह से company ने Sankhya Labs को acquire किया तो basically Sankhya के पास भी broadcasting के related कुछ products है उनके पास जो 5G के लिए जो लगते है RAN के लिए radios वो है basically जो tower होता है 5G का तो उसमें antenna के नीचे base में एक radio होता है जिससे data transmitted होता है तो इसके radios का already Sankhya Labs produce कर रहे है and even they are selling it in US market तो यह एक addition हो रहा है company के लिए for this 5G 4G RAN का business and इनके पास कुछ satellite IoT मतलब internet over things के जो devices satellite के लिए यह भी लोग बनाते है इसके लिए इनको recently एक space के लिए order भी मिला है तो plus इनके पास semiconductor design chip design का भी expertise है यह लोग अभी तो कुछ manufacture नहीं करते है इनोंने जो chip design linked जो incentive scheme है उसमें भी apply किया हुआ है तो basically 2022 में post covid chip market थोड़ा सा disrupt हो गया था जिसका impact pages पर भी आया है तो in future if company wants in-house chip manufacturing जो इनोंने बोला नहीं है अभी तक but यह एक add-on हो सकता है Sankhya Labs इनके लिए because इनके पास already उसका design का expertise है तो अगर government की boost की बात करें तो जैसे की अभी मैंने भारत ने जस्ट बोला है तो वो एक बड़ा project इनको मिल रहा है प्लस इनके पास production link जो PLI scheme होती है production link incentive scheme तो इसमें यह भी इनको मिली है इसका I think इनको थोड़ा सा incentive अभी last year भी मिला है like FY24 में इननोंने almost इनके पास 750 CR का approved investment है वो scheme में plus make in India initiative में government ने बहुत सारे like public product like public purchase के लिए जो BSNL जैसी companies है उनके लिए mandatory कर दिया है telecom के कुछ products domestic players से ही purchase करना जिसकी वज़ए से यह पे एक opportunity मिली है over the global product global manufacturers and even like मैंने बुला है कि सांख्या के पास chip design incentive scheme हो सकती है तो वो एक plus point है company के लिए and plus government ने एक trusted telecom equipment sourcing वाला company से ही mandate किया है to purchase the this telecom equipment and Tejas के पास इसका already certificate है तो यह also दिखता है कि आत्म निर्भर भारत के लिए और कोई private players है जिनसे इनको business आता है BSNL का business private में आने की यहां पे बात यह है because इनको business वो TCS के through आया है TCS को वो PO मिला है and TCS ने वो carry forward किया है Tejas को and international मतलब जो इनका आफ्रीका वगर है में मेक्सिको में जो मैंने बोला है वो थोड़ा सा business है तो ओवराल वो international में आता है जिसमें overall like India में जितने भी BSNL के network से बहाँ पे एक up gradation करना था router का तो वो project इन्होंने अभी FY24 में complete किया है प्लस जो भारतनेट का phase 1 का 1 lakh sites का project था उसमें से 10k sites इन्होंने ship कर दिये मतलब 10k sites के लिए वो इन्होंने ship कर दिये तो जिसकी वज़े से इनका revenue एकदम बड़ा है in case of India private and India government में भी and overall like यहाँ पर हम देख सकते कि compared to FY20 जिदर almost 380 CR revenue दिख रहा है वो almost 2300 CR चला गया है FY24 so basically यहाँ पर again execution matters अगर यह लोग ऐसे ही rate पर execution करते रहे और इनको orders मिलते रहे तो यह आपको growth यहाँ पर दिख सकती है but थोड़ा सा एक inconsistency भी दिख रही है from 920 directly एक 2300 के range में यहाँ पर revenue कया है international business की बात करें तो international में भी जो Egypt से इनको अभी मिला है MOU मतलब Memorandum of Understanding तो आपसे पर एक partnership इनोंने की है plus Africa का भी कुछ business इनका भी realize हुआ है तो वह रहाल उसके वज़े से भी थोड़ा सा international business increase हुआ है but major boost Fy24 में government और private से आया है अगर order book की बात करें तो इनका order book like quarter 4 of Fy22 में almost 1100 CR था उसके बाद directly अभी quarter 2 जो Fy24 में था वो 9200 CR के आसपस गया है यह mainly increase जो आया है वो भारत net की वज़े से ही आया है because इसके पहले वाले अगर हम quarters दिखेंगे तो 1500 to 2000 CR के बीच में इनका order book रहा है but because 7500 और figures का उनको भारत net का order आया था तो उसकी वज़े से यहाँ पे 9200 के range में इनकी order book चली गई है जो अभी थोड़ा सा उनने पाटली अभी execute किया जिसकी वज़े से वो 8200 है as of now that is quarter 4 FY24 अगर recurring business की बात करें तो जैसे मैंने बताया है इनका यह लोग infrastructure बना के देते हैं उसके बाद basis on usage भी इनके पास recurring business होता है wireless segment में तो उसकी वज़े से यहां पे recurring business का revenue सिर्फ private और international का as a percentage नहीं दिया है तो वो अगर हम देखेंगे तो FY21, 22 में वो almost 80% के around था then FY23 में थोड़ा सा 75 के असपास है and last like two quarters में Q1 & Q2 में FY24 में वो थोड़ा कम हो गया है 65% this is because इनका नया order book थोड़ा बड़ा है अभी recent में company ने as such ऐसे कुछ division में को दिया हुआ दिखा नहीं मुझे तो उसकी वज़े से मैंने यहां पे वो add नहीं किया है but overall 60 to 70% इनका revenue अभी recurring business से ही आ रहा है यह हम लोग एक बोल सकते है at least based on the quarter 1 & quarter 2 के जो numbers है Fy24 के अगर आगे revenue & margins की slide देखेंगे तो यहां पे I think आपको slide देखके समझ आएगा कि बहुत inconsistency है revenue और margins में because इनका R&D पे काफी focus है जिसकी like slide इसके बाद ही है तो R&D पे focus है plus they wanted to get the market size तो उसकी वज़े से revenue बड़ा है but along with that R&D का cost भी इनका बड़ा है उसकी वज़े से अगर हम देखेंगे तो margin almost negative है Fy20 में 20, 21, 22 में मतलब company losses में ही है in companies history last quarter पहली बार इनके पास highest revenue generate हुआ है and profitable भी रहा है इनको financial year 24 because of the last quarter only जब इनोंने पूरा वो सब BSNL का भी execute किया है तो उसकी वज़े से इनको last quarter profitable रहा है company as such guidance नहीं दिया है future का कि कितना margin रहेंगे operating margins का क्या level रहेगा या फिर कैसे यह लोग आगे revenue growth करेंगे but they are targeting existing company का margin है Fy 19 में it is around 20% I think they are targeting that but as such company के तरफ से कुछ भी comment नहीं है future में इसका outlook क्या रहेगा अगर research and development की बात करेंगे तो उसमें overall यहां पर हम इंपक्त हमको operating expenses में दिख सकता है जहां पर R&D का expense as a total expense is almost 20-25% जिसमें employees भी employees का cost भी almost 20-25% ही है since FY21 to 23 वो भी increasing level पर है and अगर हम material का यहां पर cost देखेंगे तो 50s के range में ही है FY20 से 23 तक तो इसका main reason वही है जो मैंने बोला था starting में कि semiconductor chips जो है उसका market पुरा disrupt हो गया था post covid शॉटेस था chips का and as यह लोग थोड़ा optical networks के लिए plus broadband services के लिए जादा बनाते है products तो इनको भी products में वो chip लगता है उसकी वज़े से material cost यहां पर high दिख रहा है and इसकी वज़े से इनका operating margin भी effect हुआ है but अभी उन्होंने commentary दी थी Q3 में I think कि यह market अभी again back to normal हुआ है तो we can say that there will be something like थोड़ा सा decrease होगा मेरे पास अभी Fy24 के latest number नहीं है because annual reports अभी तक आना बाकी है तो इसलिए यह slide में Fy23 तक ही data है but we are hoping की I think यहाप execution बेटर दिखा होगा because इनको last quarter में profit भी आया है and अगर हम last slide देखेंगे तो Fy24 में EBITDA that is operating profit दिख रहा है almost थोड़ा सा 300 की range में and margin भी दिख रहा है around 15-14% के around तो it means इनों ने यहापे थोड़ा सा efficiency दिखाया होगा अगर आगे हम बात करेंगे तो यह एक R&D focus company है इनके पास थोड़ा बहुत यह capitalization भी कर रहे है expenses का that is R&D expenses का तो मतलब यह spend अच्छा कासा कर रहे है तो but I am amazed कि इनके पास borrowing at such balance sheet में कुछ भी नहीं है अगर हम यह पर राइट सर में देखेंगे तो March 2020 से लगके March 23 तब जीरो ही है borrowings इन्होंने कुछ borrowings लिया नहीं है This is mainly because इनका अगर cash flow देखेंगे तो cash flow में इनका cash वहां पर भी spend हुआ है Cash positive हो रही है नीचे financing में जहां पर यह जो company के share से वह धीरे धीरे थोड़े से बेचे हुए दिख रहे है promoters ने अगर हम यह पर बात करेंगे तो March 23 में promoters का stake था 56.37 जो 24 में 55.6 हुआ है So basically promoter ने धीरे धीरे करके अपना stake बेचा है यह लोगों ने proceeds यहां पर लाई है to use it into further business तो यह key risk दिखता है कि company ने like promoters ने थोड़ा सा stake बेचा है I know it's into points बट यह risk बोल सकते है कि थोड़ा सा negative cash flows यहां पर company के दिख रहे है from operating activities इसमें भी again latest figures अभी तक आई नहीं है तो अगर 2024 में जिस हिसाब से यह लोग profit भी booking उने किया है तो यहां पर cash flow positive हो सकता है तो we will have to see जब तक annual reports आती नहीं है तब तर अगर overall shareholding pattern की बात करें तो likewise I said March 23 के बात promoters ने थोड़ा थोड़ा stake sale किया है यहां पर DIs भी like थोड़ा सा point to point 3.97% है March 24 में 4.77% DIs में I think mainly Nippon यहां पर एक है East Bridge Capital जो actually anchor investor था वो भी थोड़ा सा उनका stake है यहां पर still and government pension fund भी यहां पर दिख रहा है FIIs की अगर बात करेंगे तो March 23 में 10.49 है 24 में 11.3 तो यहां पर भी थोड़ा सा increase अगर valuations की बात करें तो company because inconsistencies रही है profits में तो इसलिए आपर PE ratio देखना correct नहीं रहेगा तो इसलिए मैंने आपर market cap to sales का जो ratio है वो like show किया है and for now after so much rally happened in last one month फिर भी वो overall 5 years का जो उनका median है उसके नीचे ही है it is around 7 9 के around है 7 to 9 के around है market cap to sales का ratio जो median 13 है तो अभी भी थोड़ा सा decent valuation बेही company दिख रही है because इनके sales भी growth होना चालू हुआ है that's why ये थोड़ा सा ratio कम आया है अगर opportunities की बात करें तो ये company ने खुद ने अभी जो investor presentation quarterforka दिया है उन्होंने उसमें खुद में दिया था कि इनको इंडिया में क्या opportunities that is cumulative spend expected है तो first is BSNL का 4G 5G जो ran है that is मैंने बोला था भारत net का जो phase 3 project है वो भी है जिसमें इनको almost 5000 million dollars का capex यहां पे expense दिख रहा है government की तरब से भारत plus BSNL का 4G 5G because BSNL के अभी तक कुछ-कुछ network 3G पर ही है तो उसका एक upgradation मतलब basically infrastructure वहाँ पे है बस उसका एक upgradation को करना पड़ेगा अगर यह लोगों को PO मिला तो वहाँ पे भी almost 1 billion dollar का investment इन्होंने दिया है private telecom मतलब जो जैसे Airtail, Vodafone Jio यह जैसे players है तो उनकी तरफ से इनको 5G के लिए ran and crosswall मतलब जो repair maintenance है उसके लिए 3 billion dollar का यहाँ पे इनको capex दिख रहा है and again broadband के लिए जो domestic broadband market business या फिर घर के लिए that is home के लिए जो broadband है तो वहाँ पे इनको almost 600 million dollar का expense दिख रहा है तो अच्छा गासर इनको cumulative spend 2-3 years में expected है plus global level पे भी as because already global level पे काफी Chinese players है जैसे Zetty हुआई Tejas Networks global level पे एक replacement इनके लिए हो सकता है because of US-China rivalry US में यह हो सकता है and even like European markets में भी and because Sankhya Labs already US में थोड़ा सा sale कर रहा है radios का तो उसकी वज़े से वो भी एक इनको add-in हो सकता है and even they expect की 100 billion dollar का business will generate from USA and Europe market for the broad-down investment even Africa में 3 billion dollar का investment for 4G 5G Upgradation because वहाँ पे भी तक 4G 5G Upgradation नहीं हुआ है 3 billion dollar का business यह लोग expect कर रहे है plus utility modernization मतलब जो भी existing infrastructure है उसको modernization के लिए 8 billion का यह पे वो expect कर रहे है तो overall to summarize India and global both level वह अच्छा कासा at least 5 to 6 billion का तो at least expect कर रहे spend in next 2-3 years based on the broadband and जो core वाला उनका market है उससे तो अगर conclude करेंगे अब तक के पूरे detail analysis को तो first of all क्या advantages है Tejas Network के पास तो उनके पास in-house research and development की team है वो खुझ से ही products develop कर रहे है और वो भी innovative products है जैसे हमने 2-3 examples देखे and they have expert management also with them तो इससे हमको एक दिखरा है की expertise इनके पास already है in this telecom sector second a satellite model मतलब वो पूरा focus उनका भी R&D पे है तो manufacturing के लिए EMS player dependent है बट उनके पास उसका quality testing के लिए भी एक facility है Bangalore में तो this shows that it is like also a debt-free company तो this shows that they have a satellite model second is Sankhya Labs जो एक revolutionary move इनके लिए हो सकता है because I already told US market में Sankhya already work करता है plus they have a semiconductor chip design so Sankhya Labs will be add-on and fourth and main important is backing of Tata Group so Tata Group the main support even broadcast business Tata Play people can generate business then next is government schemes भारत Net making India आदमनिर्बर भारत and PLI का schemes तो यह overall government के जो भी initiatives यह एक तेजस के लिए बूस्ट हो सकते है revenue growth के लिए and even profits के लिए and market to cap sales market cap to sales का जो ratio है इनका वो भी 5 year median के नीचे ही है तो overall यह होगे advantage वाले points and अगर risk की बात करें कि क्या की risk है to inconsistent margins company ने as such कुछ भी future का guidance नहीं दिया है जो भी recent में rally हुई है वो mainly because of पहली बार इनका profit आया है last few years में यह पूरी rally हुई है but company ने access कुछ भी operating margin या फिर revenue के guidance नहीं दिया है तो plus inconsistent margins है R&D का spend अभी भी इनका जादा ही है because उदर focus जादा है and second is supply chain में वापस कुछ disruption हुआ जैसे covid के बाद हुआ था semiconductor chips मे तो यह इनको raw material के लिए बहुत impact कर सकता है वहाँ पे cost increase हो सकती है third is realization of funds may take time because government से इनका काफी अच्छा कासा percentage of revenue generate हो रहा है तो जिसकी वज़े से यहाँ पे cash flows positive होने में time लग सकता है fourth is जैसे हमने देखा कि borrowing आज सच कुछ नहीं है but जो promoter से वो धीर धीर stake sale करके यहाँ पे हमको cash generate करते हुए दिख रहा है तो that is a negative concern and अगर government policies में fifth is government policies में अगर वापस कुछ change हुआ और मतलब government ने जो mandate किया है purchase of products from trusted source or domestic players से वो अगर government निकाल दिया तो वहाँ पे global competition दिख रहा है यहाँ पे एक risk दिख रही है overall I think company is good but इनका revenue and margins inconsistent है वो अभी इस पे ही depend करेगा कि यह आगे जाके जो order book है वो कैसे execute करते है जो उन्होंने opportunities बता ही है global plus Indian market में 6-7 billion dollars की जो 2-3 years में आगी तो यह इनको मिलेगी या नहीं इस पे ही I think पूरा company का growth depend रहेगा और यह ही हमको I think देखना पड़ेगा तो मैं आशा करते हूँ कि आपको यह video अच्छा लगा होगा यहाँ पे मैं इसका detail analysis conclude करते हूँ ऐसे ही interesting and detail analysis plus amazing videos के लिए हमारे साथ बने रहना और मुझे comment में जरूर बताना कि आपको यह video कैसा लगा Thank you